बहुत लोगों का मानना है कि ये साल भारत का है, बहुत लोगों का ये मानना है कि ये दशक भारत का है। मेरे साथ एक शख्स हैं जिनका मानना है कि ये सदी भारत की है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ manish chokhani की। और आज मेरे साथ स्टूडियो में manish chokhani, आ, मेरे साथ बैठे हैं। मनीष जी, बहुत बहुत शुक्रिया आज हमारे साथ स्टूडियो में आप, आ, अपना टाइम स्पेंड करेंगे। आ, modi 3.0 उसके सिलेक्शन के बाद ये पहला, आ, इंटरव्यू हमारा। आ, किस तरीके से इस वर्डिक्ट को पढ़ेंगे आप, जो वर्डिक्ट आया? क्योंकि उस दिन एक स्केयर था, मार्केट ने एक टेकन फॉर ग्रांटेड ले लिया था कि ये तो होने ही वाला है। वॉलेटिलिटी आई उस दिन और उसके बाद मार्केट ने वापस एक तेज़ी दिखाई। क्या संदेश है यहाँ पर और क्या इन्वेस्टर्स के लिए एक मैसेज है?
अनुज जी, आपने सही कहा कि you know सोमवार को जब एग्जिट पोल के नतीजे आए थे तो सब एकदम यूफोरिक हो गया था मार्केट, और एक स्केयर ज़रूर आया जब ये लगा कि जो मार्केट ने टेक फॉर ग्रांटेड लिया था कि सिंपल मेजॉरिटी आ जाएगी बीजेपी की और एनडीए की सरकार बनेगी, मगर पर जब ये मालूम पड़ा कि कोलिशन बनेगी और ख़ास करके चंद्रबाबू नायडू और नीतीश जी जो कि अब सीनियर मैच्योर लीडर हैं एंड होपफुली वो अपनी लेगेसी छोड़ने की कोशिश में होंगे रादर देन जैसे 10-15 साल पहले देखा गया था कि जो एक्सट्रैक्शन के मोड में रहते हैं कोलिशन पार्टनर, तो उससे I think लोगों को वापस थोड़ी काम लगी कि ये सरकार निकल जाएगी। और जो काम हुआ है पिछले 10 सालों में वो I don't think anyone can doubt कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर में हुआ है या डिफेंस में हुआ है, इंटरनल सिक्योरिटी में हुआ है, ट्रांसपेरेंसी ऑफ द सिस्टम में हुआ है, हेल्थ केयर में हुआ है, हर घर में जैसे you know शौचालय बने हैं या गैस पहुंचा है, माने बहुत बहुत बेनिफिट का इंश्योरेंस गया है। तो ये काम चलते रहे और जारी रहे, तो उससे I think वापस एक बार एक सेंस ऑफ काम आ गया है मार्केट में। Uh, but having said that, uh, you know, it is a coalition, uh, opposition is stronger, तो it's not कि all things can get passed easily in parliament. And शायद in its wisdom Indian public ने कहा कि हमें कुछ checks and balances चाहिए, uh, and maybe in the overall scheme of things may be a good thing.
checks and balances रखना है, हाँ
And जैसे मैंने कहा चंद्रबाबू नायडू जो ओरिजिनल सीईओ सीएम थे, उनको रहने से I think काफ़ी होपफुल हैं लोग।
बिल्कुल, जो जिन्होंने शायद एक डेवलपमेंट के फेज़ में काफ़ी एक स्टेट में काफ़ी ओरिजिनल उनको एक वो माना जाता था कि डेवलपमेंट मैन एक।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, राइट, हाँ जी,
अ, मनीष जी, जब मेरी बात हुई थी आपसे पिछली बार पुणे में फ्लेम यूनिवर्सिटी में, तो जो चीज़ आपने कही थी जो मुझे अब तक स्टक है कि इस सदी में भारत दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी बनेगा।
हाँ जी,
आपको लगता है कि पॉलिटिकल वर्डिक्ट इधर उधर होने से उस पर कुछ इम्पैक्ट आएगा नहीं और वो थीसिस जो है वो अभी भी इंटैक्ट है?
I think so कि you know कि मैं साइकिल के साइकिलों का काफ़ी स्टूडेंट रहा हूँ कि हर चीज़ का साइकिल रहता है दुनिया में। हम भी you know दिन होता है, रात होता है, सीजन्स होते हैं, तो वैसे ही, अ, हर एक नेशन का अपना डेस्टिनी होता है।
हमारी जो डेस्टिनी थी कि हज़ार साल you know we stayed under foreign rule और वो जो राइज़ हो रहा है इकोनॉमी का, जो 300-400 साल पहले तक इंडिया और चाइना होते थे बिगेस्ट इकोनॉमीज़ दुनिया के, फिर उन्होंने इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन मिस किया और उसमें डाउनफॉल चालू हो गई। तो अब जो ये राइज़ हुआ है इंडिपेंडेंस के बाद and successive administrations all are doing their best. ऐसा नहीं है कि एक सरकार ख़राब है और एक सरकार अच्छी है, they are all trying to do what best they understand.
बिल्कुल।
और ये मोमेंटम बनते जाता है एक देश में कि आज जैसे हम पहुंच गए हैं कि हर डेढ़ साल में एक ट्रिलियन डॉलर ऐड होगी जीडीपी में। अब चाहे सरकार एक्स रहे या वाई रहे, उसमें हो सकता है साल दो साल का फेर हो, बट जो डेस्टिनेशन है इंडिया का इनएविटेबल है। जैसे कि चाइना में हुआ कि ऐसा नहीं है कि the Chinese are much smarter और मोर हार्ड वर्किंग और मोर केपेबल देन इंडियंस। उनकी राइज हुई, उनकी रिफॉर्म हुई और वो हमसे पंद्रह साल आगे पहुंच गए। और वही मोमेंटम मुझे लगता है कि अब you know Bharat का ये टाइम आ गया है। और जो डेमोग्राफिक प्रोफाइल भी है कि यंग है भारत, उससे ये ऑलमोस्ट इनएविटेबल है कि you know number तीन तो खैर अगले तीन चार सालों में हो जाएंगे, नंबर दो और नंबर एक जब तक हमारा you know सौवा दशक होगा आज़ादी का, I would think by then we will be in striking distance of being the largest economy. And by seventy five तो surely I think we will be the largest economy.
Okay, बिल्कुल, by 75 will be the largest economy. ये खैर एक बड़ा व्यू इस समय। अच्छा, एक चीज़ मनीष जी, अब क्योंकि हम मार्केट की बात कर रहे हैं, एक बहुत बड़ी bull market में हम हैं इस समय। आ, 2003 से जो आठ की bull market थी वो करीब पाँच साल की थी, ये कोविड के बाद bull market शुरू हुई है, तो तकरीबन हम चार साढ़े चार साल इस bull market में आ चुके हैं। क्या ये एक एजिंग bull market है या क्या इसको दूसरे तरीके से देखना होगा कि नहीं अभी ये हम समवेयर इन द मिडल है?
Anuj, I think 2008 के बाद जो दुनिया में नोट प्रिंटिंग का सिलसिला जारी हुआ वो अब तक ख़त्म नहीं हुआ है।
बिल्कुल।
एंड वाइल फेड कहता रहता है कि मैं इंटरेस्ट रेट घटाऊंगा, मैं क्वांटिटेटिव ईजिंग को रिवर्स कर रहा हूँ, जो दूसरी बड़ी बैलेंस शीट है जो कि गवर्नमेंट की है अमेरिका में, वो अब तक ऐसे चला रहे हैं कि कोविड क्राइसिस है या 2008 का क्राइसिस है, तो they are almost neutralising whatever the Fed is doing. तो ये जो ईजी मॉनेटरी कंडीशन है जो कि इवन यूएस bull market को उन्होंने एक्सटेंड कर रखा है, एंड उसमें नई नई चीज़ उनको मिलते रहते हैं, जैसे वहाँ पे एनवीडिया और Eli Lilly, these are the two dominant themes in America, कि इसके ऊपर उनकी मार्केट चलती जा रही है। एंड uh, इतना पैसे का जोर है कि जो इन्फ्लेशन को ये लोग कर्ब करना चाह रहे हैं वो नहीं कर पा रहे हैं, because they don't want to take the reality कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अब घटनी चाहिए, क्योंकि एजिंग डेमोग्राफिक्स है और बहुत ज़्यादा इनोवेशन जैसे यूरोप जापान में हमने देखा कि कुछ पिछले दस बीस सालों में कुछ खास निकला नहीं है। And all the manufacturing for example move to China, it will over time move to you know India, Vietnam, Mexico, जो कि हम चाइना प्लस वन कहते हैं, और वहाँ से इनोवेशन चालू होता है, क्योंकि जब तक आप कुछ बनाएंगे ही नहीं आप इनोवेट क्या करेंगे। सो, ये जो आप कहते हैं bull market, जब तक ये मनी प्रिंटिंग का सिलसिला ख़त्म नहीं होगा, ये बबल की ओर जा रहा है ये market. And US looks like at some point it should top. India में भी I am surprise कि मैं मैं वैल्यू इन्वेस्टर रहा हूँ एंड इट्स वेरी हार्ड कि जब जब हम देश के लिए बहुत बुलिश हैं और market में भी बाय एंड लार्ज हम ऑलवेज बुलिश ही रहते हैं, बट अल्टीमेटली वैल्यूएशन डिसाइड्स। और आज ये market रिटेल के जोर पे चल रहा है, जो जो मैं कहता हूँ नॉलेजेबल इन्वेस्टर हैं, जो स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर्स हैं, कंपनी है, एम एन सीज़ है, वो शेयर बेचते हैं, प्राइवेट इक्विटी शेयर बेचते हैं, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर फॉरेन के अब तक आई नहीं है, जो कि सबको आना है, सबका मन है इंडिया में। इसलिए जब भी यहाँ डिप होता है बाइंग आ जाती है। सो, ये bull market ख़त्म होने के you know दौर में नहीं है, ये अब तक मन में बना रखा है कि हमें और चढ़ना है यहाँ से।
नहीं, लेकिन एक तरीके से थोड़ा इस, इसमें खुशी भी होती है ना, क्योंकि अब तक हम ये मानते थे कि रिटेल हमेशा टॉप पे लेगा और उसके बाद बेचारा फंस जाएगा।
हाँ जी, हाँ जी,
इस बार एग्जैक्टली उसका उल्टा हुआ है। इस बार हर बार एफ I S ने टॉप पे लिया है और रिटेल ने एक्चुअली, इवन अगर आप ट्यूसडे का डेटा देखेंगे तो रिटेल ने इक्कीस हज़ार करोड़ की बाइंग की है।
राइट राइट, राइट, सही बात है। नहीं, एक तो as a you know Indian I am always happy कि अपने देश में पैसा बने, और जो आप टॉप की बात कर रहे हैं, ये जब तक rising top rising bottom formation है market में, तब तक हम कह सकते हैं कि हमने कमाया।
हाँ।
बट ये इवेंचुअली क्या होता है, जब market का क्लाइमैक्स होता है, बड़ा पैसा वहाँ जाके लगता है और वहाँ जाके फंसता है।
हम्म, हम्म,
तो अगर लोग अपने मन में ये अंकुश ना रखें वैल्यूएशन का और ये ध्यान नहीं रखें, ये लास्ट में जो जाके फंसेंगे इसमें, उसमें काफ़ी पैसे का नुकसान होगा, क्योंकि अब तक तो सबको मज़ा आ रहा है, ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, and nobody in last four years has seen a serious correction and a downfall.
हम्म, हम्म, हम्म,
और जब ये घटते हैं, ये भाव तीन साल के भाव वापस चले जाते हैं। So I while of course I remain bullish, but I would like to say थोड़ा कॉशियस मूड रहना चाहिए, क्योंकि अब जो आप बेच के नया चीज़ ले रहे हैं, आपकी एंट्री प्राइस ऊंची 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 होते जा रही है।
हाँ। नहीं, वो मैं समझ गया। बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ कही आपने।
हाँ जी,
तो क्या आपको एक रिस्क लग रहा है इंडिया में बबल का? क्योंकि इंडेक्स लेवल पर तो वैल्यूएशन बबल के करीब है भी नहीं।
इंडेक्स पे नहीं है। इंडेक्स अपने जब आई थिंक जनवरी में भी बात किया था, मैंने कहा था इंडेक्स में कोई खास मूवमेंट मुझे नहीं लगता है, मिड कैप स्मॉल कैप में है।
हाँ, लेकिन मिड कैप और स्मॉल कैप में आपको लग रहा है?
और वो बबल जब तक लार्ज कैप में नहीं होता है तब तक नहीं लगता है कि market का क्लाइमैक्स होगा।
हाँ,
और वो लार्ज कैप में जो कि अपने मेन स्टॉक्स हैं, रिलायंस है या बैंकिंग के स्टॉक हैं, आईटी के स्टॉक्स हैं, जब तक वहाँ जाके ब्लास्ट नहीं होता है या वो लोग जाके दस बारह बिलियन you know बाहर से ना उठा के अंदर ले आएँ, तब तक ये क्लाइमैक्स टॉप you know visible नहीं होगा।
हाँ, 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 हाँ,
बट ये I think it is inevitable कि होगा, क्योंकि अब तक फॉरेन मनी आई नहीं है।
हाँ,
एंड फॉरेनर्स बिलीव मी यहाँ पे इतना भयंकर पैसा आने के मूड में है, but all are waiting for entry price कि जैसे सपोज इलेक्शन रिजल्ट थोड़ा एडवर्स हो जाता, I think in in a matter of weeks people would have adjusted to जो भी नई रियलिटी होती और उसमें वो वापस आ जाते।
बिल्कुल।
आजकल वो टाइमिंग क्यों नहीं मिलता है? एक तो रिटेल का जोर, दूसरा आजकल most buying takes place algorithmically by computers.
हाँ, हाँ, हाँ।
तो जो हम लोग साइजिंग करते थे कि पहले थोड़ा लेते हैं और फिर उसको साइजिंग कर करके पोजीशन बढ़ाते हैं, वो कंप्यूटर्स आजकल you know literally within minutes they finish it.
हाँ। हाँ। हाँ, हाँ।
तो the speed of response on the way up and on the way down, I don't think will be available this time.
हाँ। हाँ। बिल्कुल। आ, तो बबल में कितना टाइम है इंडिया में आपके हिसाब से?
<laughs> See, bubble, uh, you know, no one can see in hindsight, uh, only it's visible.
और असली, असली पैसा तो जब बबल बन रहा होता है तभी बनता है।
Yeah. नहीं नहीं, it's incredible money and I relate back, जैसे 2000 में जब बबल बना था, आई थिंक बाय 99 सबको समझ में आ गया था कि ये वाई टू के का बबल बन रहा है, और फिर भी दो हज़ार, 2001 के जाके मार्च में शायद फूटा था ये, uh, और maximum money was made in the last 6 months.
<laughs> हाँ। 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 हाँ।
Same way 2008 का जो बबल था, I, I remember I was also on the show and we had seen कि Bharti, Larsen and Toubro already top out हो चुके थे, और वो उस टाइम रिलायंस पावर की इशू आई थी।
हाँ, हाँ।
उसके बाद, उसके बाद भी बेयर स्टर्न्स का, अ, बस्ट होने के बाद, अ, तो उस टाइम तो समय मिलता था कि समझ में आता है और ये यू नो बबल फुटने वाला है और ये बबल बन रहा है। All I am submitting now is इस time I feel because of the rise of computers and E T F which is price agnostic, लेने के टाइम भी वो एक डायरेक्शन जाते हैं और बेचने के टाइम भी वो एक डायरेक्शन जाते हैं। So that is the real fear. Having said that, I do think India में जो कंडीशन बन रहे हैं, we will be the bubble market, क्योंकि जैसे जापान में हुआ, यू नो पिछले डेकेड में चाइना में हुआ, वो कंडीशंस राइप हैं इंडिया में वो होने के लिए।
okay. हाँ।
And you are seeing it is sectoral कि आज जैसे कंज्यूमर स्टॉक्स हैं इंडिया में, the dominant theme is India consumer in the next 5 years will double.
हम्म।
कि जो आज, यू नो टाटा के चेयरमैन ने भी कहा कि जो मिडिल क्लास है वो डबल हो जाएगी by 2030। But stock market doesn't wait for profit to come, it discounts it in advance. So जो भी अपने होम कंजम्पशन के, कंपनीज हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, रिटेल के शेयर्स हैं, एफ एम सी जी के शेयर हैं, कंज्यूमर ड्यूरेबल्स के शेयर हैं, it is a dominant theme and the momentum of earning is there, but the multiples are fantastic.
hmm.
माने 10 मिलियन प्रॉफिट कमाते हो और यू नो 10,000 करोड़ की वैल्यूएशन होती है।
मेरा अगला सवाल इसी पर था कि क्या इंडिया में अब वैल्यू इन्वेस्टिंग डेड हो चुकी है और पूरा मोमेंटम इन्वेस्टिंग है?
या और कभी नहीं होता है। अब, अब इस, इस दौर में मोमेंटम है, तो मार्केट का साइकिल में हरदम ऐसे ही होता है कि शुरू में You know replacement value, book value, ये सब पे ध्यान देते हैं, एकदम डीप वैल्यू।
हाँ। हाँ।
फिर वो आता है कि ग्रोथ एंड रीजनेबल प्राइस। फिर आते आते हम लोग स्टार्ट थिंकिंग कि अब इसमें आगे में क्या हो सकता है, लेट्स थिंक ऑप्शन वैल्यू, और लास्ट फेज में मोमेंटम होता है।
हम्म। हम्म।
तो अलग अलग सेक्टर में ये चल रहा है। जैसे अनदर फेवरेट सेक्टर is semiconductor, EMS, and for sure चालीस पचास परसेंट ग्रोथ इनमें अगले तीन चार साल में I don't think there any problem. But multiple भी सत्तर अस्सी के मल्टीपल हैं, तो तीन साल में अगर फिफ्टी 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 परसेंट भी ग्रो हुए फिर भी they will end up at thirty multiple three years from now. And हमने ये IT में भी देखा ना कि एक बार इन्फोसिस के भी सौ के मल्टीपल होते थे, आज बीस के मल्टीपल पे किसको नहीं लेना है। कंपनी तो वही है, बहुत बढ़िया कंपनी है, वेल वेल रन कंपनी है। So eventually multiples converge to return on equity, कि आप अपने नेटवर्थ पे आप क्या कमा सकते हो, और नेटवर्थ पे जो कमाई है ultimately convergence is fifteen to twenty percent only. तो बीस के मल्टीपल के ऊपर आप जो भी ले रहे हो यू शुड बी क्लियर कि मैं ये तीन साल पाँच साल आठ साल आगे देख के ले रहा हूँ और इस आठ साल में कुछ भी हेरफेर नहीं होनी चाहिए मेरे कन्विक्शन में भी और कंपनी के भी अर्निंग ट्रेजेक्ट्री में। सो इट सूट्स, ऐसे कुछ नहीं है कि आप ऊंचे मल्टीपल का शेयर लेके नहीं कमा सकते हो।
बिल्कुल।
Actually the best companies with high multiples if they continue at that rate maximum money वहाँ बनता है। जैसे टाइटन का बहुत फेमस एग्जाम्पल है, राकेश जी ने बहुत कमाया टाइटन में। It was not a cheap stock at any time, and as it continue delivering you know you continue to make wealth over there.
Okay, चलिए एक बहुत छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं हम, इसके बाद इस कॉन्वर्सेशन कंटिन्यू करेंगे manish chokhani के साथ। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है और मैं इस समय चर्चा कर रहा हूँ manish chokhani से, director of Enam holdings. Manish ji, macro की बात हमने काफ़ी की, अब एक बात करते हैं पोर्टफोलियो की। modi 2.0 में जिस स्पेस ने सबसे ज़्यादा पैसा बनाया उनमें रेलवे, डिफेंस और ईएमएस स्पेस, मैन्युफैक्चरिंग, क्या यही स्पेस यहाँ से भी कंटिन्यू करेगी और क्या इस स्पेस में उतनी अर्निंग्स विजिबिलिटी है कि इन स्टॉक प्राइसेस को सपोर्ट कर सके?
So from a performance perspective अगर आप सोचें कि you make money where the sector is hated and undervalued, and अगर आप पाँच साल पहले सोचें तो अगर हम पीएसयू के बारे में बात करते थे दिवाली के शो में तो ऑलमोस्ट लोग हंसते थे कि ये लोग पागल हैं, लोग क्या बात कर रहे हैं। और जब मोदी जी ने बेसिकली उन्होंने क्या प्रूफ किया कि मैं सरकार एफिशिएंटली चलाऊंगा, और ये डजेंट ओनली मीन कि मिनिस्ट्री एफिशिएंट चली, बट जो पब्लिक सेक्टर के कंपनी थे वो भी एफिशिएंटली चलने लगे, और जो उनमें एक्सट्रैक्शन होता था जो भी मायने से वो बंद हो गया। Same thing happen to PSU banking. एक बार मुझे याद है कि entire PSU banks put together were equal to market cap of HDFC bank, और पच्चीस तीस हज़ार करोड़ का शायद पच्चीस तीस हज़ार करोड़ की प्रॉफिट थी, वो आज बढ़ के ऑलमोस्ट दो लाख करोड़ के करीब आ गई है।
ये मुझे याद है।
सो पीएसयू में जो परफॉर्मेंस प्लस पी री रेटिंग दोनों हुई है, I think because of that you got the whole re rating. Same thing जहाँ तक ई एम एस का बात है, they used to be low margin, you know, ancillary manufacturers for others. उसमें जो फिलिप आया came when the dramatic influx of Apple came to India, कि हम यहाँ पे आके बनाएंगे, और एप्पल ने स्टेटेड एम्बिशन अपने वेंडर्स को बताया कि हम 100 बिलियन यहाँ से करेंगे।
वो जो पीएलआई का एक इंसेंटिव आया,
वो, वो आज 10 बिलियन ऑलरेडी रन रेट हो चुका है एप्पल का। और ये जो 40-50% ग्रोथ रेट ईजी हो गया एंटायर सेक्टर के लिए, उसमें इन सब की री रेटिंग हो गई।
हाँ, जबकि मार्जिन अभी भी वेफर थिन ही है,
Margin is probably lower than what it started with, but जो rate of growth is covering up for that. मुझे बहुत फेमस कोट याद है मार्क फेबर का, 2000 में उन्होंने कहा था, what is Nokia but a consumer durable with a high growth rate, and when the growth rate goes it will come back to you know multiple of a durable. Same thing, I mean it applies to every sector, not to single out Nokia. And of course it got overtaken then by what happened with BlackBerry and then subsequently Apple and so on. But from time to time, our market falls in love with sectors which have lot of growth. We have seen that in the past. Uh, IT में हुआ, रिटेल में हुआ, प्राइवेट सेक्टर बैंक्स में हुआ, टेलीकॉम में हुआ। बहुत सेक्टर्स ऐसे होते हैं जब एक बार प्राइस टू इमेजिनेशन हो जाता है कि ये 50% ग्रोथ रेट 10-12 साल तक चलेगा। जहाँ चल जाता है obviously there is extraordinary money to be made. जहाँ नहीं चलता है you come back to earth and ultimately you converge, as I said, to even the great Infosys and all come back to 20 multiple. तो I think the best of valuation for lot of these sectors is behind. The growth of the businesses will continue. Again, जैसे इन्फोसिस में भी हुआ 2001 में स्टॉक टॉप्ड आउट, मगर 10 साल तक प्रॉफिट बढ़ते रहा, 10 साल लगा वो भाव वापस आने। सो काफ़ी सेक्टर ऐसे हैं जिन्हों जिनके आपने नाम लिए जहाँ and the on the business I remain bullish, but on valuation, on valuation you have to think where is the hate in the market today.
लेकिन stock price 10 साल का प्राइस है। hmm,
I think in a relative sense the hatred in the market today, अगर मैं प्योर वैल्यूएशन पे जाऊँ, is in financials, क्योंकि they have not performed, right?
प्राइवेट फाइनेंशियल। हाँ, मेरा, मेरा अगला सवाल उसी पे था कि क्या, क्या वहाँ पर मौके ढूंढ रहे हैं वहाँ पर?
They have not performed. Yeah. और एक दो एक आध हैं जो हाँ। जैसे मैं वैल्यूएशन शीट कैरी करता हूँ, मैं आपको दिखाऊंगा अभी कि जैसे एक दो हैं फार्मा में जो कि बाय the side हो गए हैं, एक दो हैं जैसे टेक्सटाइल में जो बाय the side हो गए हैं, और कमोडिटीज़ जो कि मेरा मानना है कि ये दशक, क्योंकि इतनी मनी प्रिंटिंग हुई है जो हर दशक में ऑल्टरनेट होता है trade between tech and commodities, and commodities means emerging market also. So in a way why India will also participate is again like 2000, 2000 से 2010 में commodities rise of India China हुई। 2010 से 20 में अगर आप देखें एक्चुअली कुछ ग्रेट नहीं हुआ अपने देश में in terms of market performance, and it was the era of tech in US. उस मार्केट को उन्होंने एक्सटेंड कर रखा है by money printing, but actually the decade will come back to commodities and emerging markets, and we are in the middle of that. And वो साइन जो दिख रहा है आपको गोल्ड में, सिल्वर में, यूरेनियम में, ये सब commodities and emerging markets will take off.
तो commodities and banks which actually constitute very large part of Sensex earnings, uh, which will give you a lift to Sensex earnings and are not very loved today.
hmm. तो commodities
So they could be interesting because जैसे मैं मैं देख रहा हूँ आपके शक्ल पे भी, जब मैं इनकी बात कर रहा हूँ आप थोड़े बोर लग रहे हैं कि ये क्या <laughs> तो वो वो सेक्टर में मज़ा आता है फिर।
हाँ। नहीं नहीं, बोर नहीं लग रहा हूँ बिल्कुल भी। मैं सिर्फ ये सोच रहा हूँ कि कि कमोडिटी में क्या वाकई में एक सुपर साइकिल है इस समय, जो मतलब हम बात कर रहे हैं, एक एक डिबेट चल रहा है कि ये जो कमोडिटी में हो रहा है इस समय वो क्या हो रहा है, मतलब क्या वाकई में super cycle?
<laughs> हाँ जी। And it is counter intuitive because you think China मरा हुआ है, चाइना में एक्सेस कैपेसिटी तो कैसे होगा?
हाँ, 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 हाँ,
ऑयल प्राइस भी एकदम you know 82 83 में जाके you know एक बार बस गए हैं। बट ये जो मनी प्रिंटिंग है, this is causing inflation in everything. So आपका cost of extraction, cost of mining, labour cost, everything is going up.
हाँ,
So ये बिकॉज कोई करेंसी एडजस्ट नहीं करना चाह रहा है डॉलर के सामने, और हम अपने you know इसमें कि करेंसी रिजर्व बढ़ाते जाओ, ये ब्लास्ट आता है दूसरे साइड से इन्फ्लेशन में।
हाँ, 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 हाँ।
So inflation is what? It's a bull market in commodity price.
Hmm,
Inflation is, I mean, when we call a bull market, it's a inflation in asset price.
हम्म, हम्म,
तो जैसे इंडिया में we are adjusting our prices to the dollar through the stock market.
हम्म,
अगर करेंसी बढ़ गई होती, and if say currency was 70 today, we would be singing a different tune.
हम्म,
और ये इनेविटेबल है। ये जो मैं कहता हूँ इंडिया की राइज होगी, ये by big continuously having a devaluating currency, we are not going to become number one, number two, number three.
hmm,
Ultimately currency strength आएगी, उसमें आपके एसेट वैल्यू का सही यू नो मोल तोल आएगा।
हम्म। नहीं, मैं आपको बताऊँ, मैं क्या, मैं बोर बिल्कुल नहीं था।
हाँ जी, हाँ जी, <laughs>
मैं आपको बताऊँ क्या हुआ, क्योंकि मैं तो रिटेल से रोज़ बात करता हूँ और पिछले एक साल से एक बात हो रही है कि H D F C bank अब चलेगा, H D F C bank अब चलेगा, और अब थोड़े से डिफेंस और रेलवे में थोड़ा कॉशियस हो जाइए।
हाँ जी,
और सवाल ये है कि उसके बाद भी वहाँ से जिस जो उन स्टॉक्स में रहा उसने ज़्यादा पैसा बनाया।
राइट।
तो एक इन्वेस्टर का ये सवाल आएगा ना कि मैं अभी शिफ्ट कर लूँ या जब मार्केट मुझे साइन दे दे कि आप मार्केट रेडी तब शिफ्ट करूँ।
देखिए देखिए timing, I don't think even Warren Buffett साहब को पता है कि <laughs> उन्होंने भी एप्पल जब लिया, दो साल दुख देखा उन्होंने और फिर ब्लास्ट हुआ एप्पल में, एंड फिर बीच में लगा कि ये तो एप्पल ख़त्म हो जाएगा।
हाँ, हाँ, बिल्कुल, हाँ,
अब उन्होंने वापस टाई अप किया कि हम यू नो इसमें ओपन एआई के साथ टाई अप करके आपको एआई भी दे देंगे, तो वापस एप्पल का स्टॉक चलने लगा। So see, a great company is a great company. उसमें अगर आप एंड अल्टीमेटली आप इन्वेस्टर हैं, माने you want to have your wealth on terminal value day. दस साल बाद आपको अमीर रहना है, ये नहीं कि बीच में अमीर हो गया और फिर वापस गरीब हो गया मैं बीच में।
बिल्कुल, बिल्कुल, हाँ।
सो, जहाँ पे आप कुछ लेके बैठ सकते हैं और वो आपको रिटर्न देता जाए business and valuation comes, that is the way to wealth. अगर आप सोचें रिलायंस में दस साल परफॉर्मेंस नहीं आया पोस्ट 2009, और फिर जब ये डेकेड में आया तो चार गुना हो गया एक साल में।
जब वो डीमर्जर वगैरह निकला, वही, बिल्कुल सबसे बड़ा स्टॉक, हाँ,
सो, जो पेशेंस रखता है अच्छी बिजनेस में और उसमें कन्विक्शन रहता है, that is the place to be. और मेरा यही सबमिशन है कि बिजनेसेस सब अच्छे हैं इंडिया में, क्योंकि इंडिया ग्रो होगी तो सभी ग्रो होने वाले हैं, तो कोई में डाउट नहीं है। As a investor what is our job कि we have to buy at a price where it is comfortable for me to sit and wait.
बिल्कुल,
और जब तक बिजनेस में पंद्रह बीस परसेंट रिटर्न आ रहा है, ultimately stock price will reflect it.
जबकि another place I am starting on a 70 multiple, 60 multiple, the business में deliver 20, 30, 40, but 70 में अगर 20, 30 डिलीवरी, जैसे we saw in FMCG कि we were all enamoured FMCG में 40-50 पी तो नॉर्मल है, but what has been the return?
बट वहाँ रिस्क ज़्यादा हो गया।
अगर आप पिछले फ्यू इयर्स में देखें all the top FMCG stocks में zero return, because earning growth is single digit, multiple is 50, कैसे सस्टेन होगा ये? तो ये साइडवेज चले जाते हैं फिर। तो वही चीज़ हुआ था पहले 98 से मैंने देखा 10 साल हिंदुस्तान लीवर में रिटर्न नहीं आया, फिर ब्लास्ट किया उन्होंने।
जब बिल्कुल, हाँ।
सेम वे इन्फोसिस जब टॉप बना 10 साल रिटर्न नहीं आया, फिर वहाँ से ब्लास्ट हुआ। सेम वे रिलायंस 10 साल रिटर्न नहीं आया, फिर वहाँ से ब्लास्ट हुआ।
बिल्कुल, मुझे याद है जब लीवर में ओपन ऑफर आया था छः सौ रुपये पे, मैंने कहा था कि इसमें सवाल ही नहीं है कि कोई टेंडर करें आप, और वहाँ से स्टॉक में क्या मूव्स है।
तो हाँ जी, हाँ हाँ, सब एब्सोल्युटली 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 हाँ जी।
एक आखिरी सवाल, तो क्या इक्विटी इन्वेस्टर्स यहाँ से उतना ही पैसा बनाएंगे जितना उन्होंने पिछले पाँच छः सालों में बनाया, compounded?
See ultimate return market का 15-20% है। अगर पिछले 4 साल में so much money has been made, so much means you can't imagine what money people have made. If we think कि यही एक्स्ट्रापोलेट कर लूँ और मेरे अगले 4 साल ऐसे होंगे, I think it is wrong.
Okay,
कि अल्टीमेटली क्या होता है, अपने 3 to 4 times in a decade is the return of the market.
हाँ,
अगर आप कुछ भी बेस से लें, अगर ये बेस पकड़ के बोलें यहाँ से मेरे को 3-4 टाइम्स करना है, तो आप यहाँ से 10 साल पकड़ के रखिए, और जो मल्टीपल पे आप लेके रखे हैं काफ़ी शेयरों को, उसमें you better have a 10 year view now.
लेके चलिए, हाँ। हाँ, हाँ,
And if you want not to have a 10 year view, then you buy these boring companies, जो कि लग रहा है रिटर्न कब आएगा पता नहीं, 1 साल लगेगा, 2 साल लगेगा, 3 साल लगेगा, क्योंकि जब आएगा वो एक साथ कैचअप होके आएगा। That's all I can say.
Okay Manish ji, बहुत बहुत शुक्रिया, आज आपसे बात की, बहुत मज़ा आया एज ऑलवेज, और ये कॉन्वर्सेशन हम बहुत लंबी भी कर सकते थे, लेकिन अभी के लिए आप, हम यहीं पर इसको विराम देंगे।
Thank you.
CNBC Awaaz के साथ जुड़े रहिए।